क्या आपको पता है हमारे law students की life बदलने वाली है? कैसे? आई ये जानते हैं Recently हमारे Home Minister Amit Shah Ji ने पार्णिमेट में एक Will Introduce किया जिसके according इंडिया के तीन major laws रिप्लेस हो सकते हैं कौन-कौन से laws हैं? पहला है Indian Penal Court 1860 जिसको रिप्लेस करेगा भार्टिय न्याय संहिता 2023 दूसरा law है Code of Criminal Procedure 1973 जिसको रिप्लेस करेगा भार्टिय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और तीसरा law है Indian Evidence Act 1872 जिसको रिप्लेस करेगा भार्टिय साक्षी बिल 2023 तो इस तब क्या मतलब हुआ? क्या पुराने जितने भी Criminal Manuals और Law Books हैं क्या हम उनको फार्टे फेकते हैं? नहीं, अभी सिर्फ बिल इंट्रोड्यूस हुआ है बिल को पास होने में और आक्ट बनने में अभी काफी टाइम है तो जब तब नए आक्ट बनके इंफोर्स नहीं किये जाते तब तब हमारे पुराली Criminal Manual भी काम में रहेंगे क्या वाप रीजन जाते हो ये नए बिल इंट्रोड्यूस करने का? If yes, comment below!